Welcome to new lesson. I hope कि आप लोग, अ, सर्च ads बना के देख रहे हो और आप प्रैक्टिस कर रहे हो रेगुलरली सर्च ads की। आज के लेसन में मैं आपसे बात करूंगा About bulk actions. आप यहां देख रहे हो बल्क एक्शंस, इसके अंदर आप देख सकते हो तीन ऑप्शंस आ रहे हैं। पहला है rules, then you have scripts, then you have uploads. Rules, scripts, uploads. तो हम बात करेंगे इन तीनों के बारे में, ये क्या है, क्या करते हैं और आपको इनसे कैसे फायदा हो सकता है, राइट। तो चलिए, नाउ सपोज करो कि आप 20 कैंपेन्स रन कर रहे हो, ठीक है। आप क्या रन कर रहे हो, 20 कैंपेन्स, और टोटल 20 कैंपेन्स, 60 एड ग्रुप्स और 100 ads, ठीक है। 20 campaigns, 60 ad groups and 100 ads. Suppose करो आप ये रन कर रहे हो। अब जस्ट इमेजिन कि आपको इन्हें मैनेज करने में कितनी मुश्किलें होंगी। कौन सा एड सेट खराब काम कर रहा है, कौन सी एड खराब काम कर रही है, कौन सा एड ग्रुप अच्छा काम कर रहा है, कौन सा एड ग्रुप खराब काम कर रहा है। ये सारा डेटा अब आपको देखने में बहुत ज्यादा समय लगेगा, बहुत ही ज्यादा समय। अब अगर आप इसे ऑटोमेट कर पाओ, ऑटोमेट कैसे कि जो भी खराब एड है वो अपने आप बंद हो जाए, जो भी अच्छी एड है उसका बजट अपने आप बढ़ जाए, है ना। अगर ये काम अपने आप हो जाए देन आपका काम कितना आसान हो जाएगा, राइट। अब ये ऑटोमेशन का काम आप किसके थ्रू कर सकते हो, वो काम आप कर सकते हो इन तीनों चीजों की हेल्प से। क्या है? Rules, scripts, uploads. Rules, scripts, uploads. मतलब आप चाहो, स्क्रिप्ट्स क्या होता है, स्क्रिप्ट्स आर बेसिकली कोड्स। आप चाहो तो google में कोड लिख सकते हो कि भैया जैसे ही मेरा सीपीसी, अगर मेरा सीपीसी 10 रुपए से कम है तो मेरा बजट 20% बढ़ा दो। आप ऐसे रूल्स लिख सकते हो और ये कोड्स आप लिख सकते हो, ऐसे ऐसे कोड्स आप लिख सकते हो, राइट। बट अगर आपको कोड लिखना नहीं आता, अगेन कोई टेंशन की बात नहीं है, आपके लिए क्या बना है, रूल्स।
ठीक है, आप क्या यूज कर सकते हो, रूल्स। प्लस अगर आपको बल्क एडिट्स करने हैं तो एक और ऑप्शन है अपलोड्स। आप एक्सेल फाइल के अंदर सारा डेटा डाल के वो फाइल क्या कर सकते हो, अपलोड्स, अपलोड कर सकते हो गूगल में। ठीक है, again this is not recommended, बहुत ही कम्बरसम सा काम है। स्क्रिप्ट्स, अगेन अगर आपको कोड लिखना आता है तो आप सिंपल यहां जाओ स्क्रिप्ट्स के अंदर प्लस करो, वेट अ सेकेंड, और यहां पे जगह बनी आएगी जहां पे आप अपना कोड लिख सकते हो, और जैसे ही जो भी आप कोड लिखोगे गूगल उस हिसाब से आपके कोड को एग्जीक्यूट करेगा। देखो यहाँ पे आप अपना कोड लिख सकते हो, राइट। अगेन अगर आपको कोड लिखना नहीं आता कोई टेंशन की बात नहीं। सिमिलरली अगर आप अपलोड्स में जाओगे तो आप यहाँ पे एक्सेल फाइल क्या कर सकते हो, अपलोड, प्लस करके एक्सेल फाइल अपलोड कर सकते हो। ये आप टेम्पलेट देख लो, यहां से आप एक टेम्पलेट डाउनलोड कर सकते हो एक्सेल, और इस टेम्पलेट में आप चीजों को लिख के अपलोड कर सकते हो। बहुत ही आसान है, कोई टेंशन की बात नहीं है। जैसे यहाँ पे लिखना है ना आपको कैंपेन सब, ये देखो यहाँ से जाओ कैंपेन स्टेट, कैन कौन से कैंपेन देखने हैं, वो कैंपेन जो एक्टिव हैं, पॉज्ड हैं, अनेबल्ड हैं, कैंपेन का नाम लिखना है आपको, डिलीवरी मेथड, आप जो भी चेंजेस करना चाहते हो यहाँ पे करके चीजों को अपलोड कर सकते हो। बट अगेन जो सबसे बेस्ट है वो क्या है, रूल्स। सबसे बेस्ट है रूल्स। अब रूल्स कैसे बनाने हैं आप देखो, मैंने किया प्लस, अब देखो रूल्स बड़े सारे लेवल पे रूल्स बन सकते हैं। कैसे बन सकते हैं, campaign rule, ad group rule. Again आप समझ गए ना रूल्स होते क्या हैं। से आप चाहते हो कि अगर आपका कॉस्ट पर कन्वर्जन 2000 से कम है, कॉस्ट कॉस्ट पर कन्वर्जन अगर आपका 2000 से कम है तो आपका बजट 10% इंक्रीज हो जाए। इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं रूल, राइट। तो आप ऐसे रूल्स बना सकते हो बहुत ही बहुत ही बहुत ही आसान तरीके से। और रूल्स कितने लेवल पे हैं, तो बड़े सारे लेवल पे रूल्स हैं जो कि आप बना सकते हो। रूल्स हैं कैंपेन लेवल पे, एड ग्रुप रूल्स हैं, कीवर्ड रूल्स हैं, एड रूल्स हैं, डिस्प्ले कीवर्ड हैं, टॉपिक रूल्स हैं, प्लेसमेंट रूल्स हैं, ऑडियंस रूल्स है, एज रेंज है, जेंडर रूल्स हैं, पेरेंटल स्टेटस रूल्स है। तो बड़े सारे रूल्स हैं जो कि आप बना सकते हो। पहले मैं एक कैंपेन रूल आपको बना के दिखाता हूं। तो मैंने किया प्लस कैंपेन रूल और देन ये पूछ रहा है टाइप ऑफ रूल क्या है, आप चाहते क्या हो, अनेबल कैंपेन करना चाहते हो, पॉज करना चाहते हो, चेंज चेंज करना चाहते हो बजट, या ईमेल भेजना चाहते हो।
अगर आप करोगे अनेबल कैंपेन तो जैसे आप नाम से समझ सकते हो, जो भी आपके पॉज्ड कैंपेन्स है उसको अनेबल कर सकते हो। पॉज कैंपेन्स, जो भी आपके एग्जिस्टिंग कैंपेन्स हैं उसे बेस्ड ऑन कंडीशंस आप पॉज कर सकते हो। सपोज करो 100 कैंपेन रन हो रहे हैं, आप चाहते हो कि जिस कैंपेन का कॉस्ट पर एक्विजिशन 100 रुपए से ज्यादा है वो कैंपेन बंद हो जाए, तो वो काम हो सकता है पॉज कैंपेन से। Then we have change budget, आप बजट को चेंज कर सकते हो। अब भाई अगर कॉस्ट पर एक्विजिशन 20 रुपए से कम है तो 15% बजट बढ़ा दे, या सेंड ईमेल, आपके पास जस्ट एक ईमेल आ जाएगी, राइट। तो हम करते हैं सपोज करो पॉज कैंपेन्स, हम क्या करना चाहते हैं, पॉज कैंपेन्स। देन ये पूछ रहा है अप्लाई टू कैंपेन्स, किन कैंपेन्स पे अप्लाई करना है, ऑल अनेबल्ड कैंपेन्स, आपके अकाउंट में जितने कैंपेन्स हैं उन सब पे करना है, या all enabled and pause campaigns, जितने आपके अकाउंट में कैंपेन्स हैं सब पे करना है, या किसी स्पेसिफिक कैंपेन पे ये काम करना है। तो आप चाहो तो कोई स्पेसिफिक कैंपेन भी चूज सक-, चूज कर सकते हो, या आपके अकाउंट में जितने अनेबल्ड कैंपेन्स है उस पे भी आप काम कर सकते हो। तो सेम मैंने कर दिया all enabled campaigns. Then we have condition, यहाँ पे क्लिक करो कि भैया ये रूल कब अप्लाई हो, राइट, ये रूल कब अप्लाई हो। तो सपोज मैं गया और मैंने कहा कि परफॉर्मेंस में जाते हैं और हम जाते हैं क्लिक्स पे, ठीक है, एक काम करते हैं, दूसरे जाते हैं, वापस जाते हैं परफॉर्मेंस पे, और देखो एवरेज सीपीसी है, हमने किया एवरेज सीपीसी, हमने क्या कहा, अगर मेरा एवरेज सीपीसी 50 रुपए से ज्यादा है, ठीक है, अगर मेरा एवरेज सीपीसी 50 रुपए से ज्यादा है तो मेरे कैंपेन्स क्या हो जाएँगे, पॉज, ठीक है। और ये कब देखना है, डेली ये काम करना है, कितने बजे करना है, तो से मेरे को करना है 12 बजे, using data from previous day, मतलब गूगल मेरे पिछले दिन का डेटा देखेगा और अगर पिछले दिन मेरा सीपीसी 50 रुपए से ज्यादा हुआ तो क्या हो जाएगा, वो कैंपेन पॉज हो जाएगा। और कैंपेन का नाम लिख दिया मैंने, suppose pause campaigns CPC more than 50, और इसको कर दिया सेव रूल। अब एक रूल सेव हो गया। अब क्या होगा कि जैसे ही कोई कैंपेन है जिसका सीपीसी 50 रुपए से ज्यादा था पिछले दिन, तो अगले दिन गूगल उस कैंपेन को अपने आप पॉज कर देगा, आपको कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। बहुत ही ज्यादा सिंपल। प्लस आप और रूल लगा सकते हो। अब सपोज मैं करना चाहता हूं एड ग्रुप लेवल पे, तो मैं कर दिया एड ग्रुप लेवल पे, अगेन सेम काम, enable ad group, pause ad group, change ad group bid या सेंड ईमेल। तो सपोज मैं करना चाहता हूं चेंज एड ग्रुप बिड, ठीक है, सिंपल है, enable ad group, pause ad group, change ad group bid या सेंड ईमेल। तो चेंज एड ग्रुप बिड करना चाहता हूं। अब किस पे करना चाहता हूं, ऑल अनेबल्ड एड ग्रुप या ऑल अनेबल्ड एंड पॉज्ड या सेलेक्ट एड ग्रुप, मैं करना चाहता हूं ऑल पे। और मेक चेंजेस टू, अब ये पूछ रहा है किस सीपीसी में चेंज करना चाहते हो, default max CPC, max CPM, target CPA, तो हम ले लेते हैं मैक्स सीपीसी, जो भी मेरे अकाउंट का मैक्स सीपीसी होगा, ठीक है। अब क्या करना चाहते हो, set new bids, increase bid या डिक्रीज बिड। तो मैं करना चाहता हूं इंक्रीज बिड, कितने से, 10% से।
और मैक्सिमम मैं कितना चाहता हूं, सौ रुपए, राइट। कंडीशन मैं कब ये बढ़ाना चाहता हूं, मैं ये बिड अपनी बढ़ाना चाहता हूं से अगर मेरा सीपीसी है लेस देन दस, और ये मैं डेली कितने बजे चाहता हूं, बारह बजे, using data from previous day. और रूल का नाम लिख देते हैं इंक्रीज बिड बाय टेन परसेंट। अब एक बार दोबारा आप समझ लो कि रूल बनाया क्या मैंने। मैंने रूल क्या बनाया कि भैया एड ग्रुप बिड जो है वो चेंज हो जाए, परफेक्ट है। ये कहां अप्लाई करना है रूल, ऑल अनेबल्ड कैंपेन्स में, ये भी परफेक्ट है। और चेंज किस चीज में करना है, तो मैक्सिमम सीपीसी है, जो मेरा डिफॉल्ट मैक्सिमम सीपीसी है उसमें चेंज करना है, ठीक है। देन ये पूछ रहा है क्या करना चाहते हो, बिड इंक्रीज करना चाहते हो, डिक्रीज करना चाहते हो, नया बिड बनाना चाहते हो। तो भैया मैं इंक्रीज करना चाहता हूं। कितने से इंक्रीज करना चाहते हो, तो मैंने कह दिया दस परसेंट से। अपर लिमिट कुछ लगाना चाहते हो कि इससे ज्यादा बिड नहीं हो सकती, हाँ, मैंने कह दिया हाँ, सौ रुपए से ज्यादा बिड नहीं होनी चाहिए, ठीक है, बिल्कुल सही है। कब लगेगा ये रूल, अगर मेरा सीपीसी कल के दिन लेस देन टेन रुपीज होगा तब लगेगा। कितने बजे लगेगा, तो डेली बारह बजे लगेगा, पिछले दिन का डेटा यूज करके। और ये हो गया सेव रूल। दो रूल बना दिए मैंने। अब देखो काम कैसे मेरा ऑटोमेट हो रहा है, देख रहे हो। अब वापस करो प्लस और बना दो जो भी रूल चाहिए। कीवर्ड रूल चाहिए, कीवर्ड रूल बना दो। क्या चाहते हो जी, enable keyword, pause keyword, change keyword bid या सेंड ईमेल, है ना। तो सब में सेम रूल है, बस लेवल अलग अलग है। रूल सेम है, लेवल क्या है बस अलग अलग। कैंपेन रूल का लेवल अलग है, एड ग्रुप रूल का लेवल थोड़ा सा अलग है, तो बस लेवल चेंज करने हैं और अप्लाई करने का तरीका सेम है, ठीक है। सो मेक श्योर कि आप ये रूल्स आज बना के देख रहे हो अपने कैंपेन्स के लिए। बहुत ही बहुत ही बहुत ही अच्छा काम हो सकता है रूल से। अगर आप स्केल पे कैंपेन्स रन कर रहे हो तो ये बहुत ही ज्यादा टाइम बचाएंगे आप, ठीक है जी। Thank you so much for watching today's lesson.